साउंड सुना, कितना खास्ता और क्रिस्प है। तो आज मैं इस एपिसोड में लेकर आई हूँ पालक के पकौड़े और सोहना चाय की रेसिपी। तो नमस्कार, GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत है। शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम पकौड़े की तैयारी कर लेंगे। तो इसके लिए हम पैन में तेल को गर्म करने के लिए रख देते हैं और फिर हम यहाँ पर एक बर्तन लेंगे और उसमें ऐड करेंगे बेसन और बेसन को फेंटेंगे। बेसन को हमें तब तक फेंटना है जब तक कि ये पूरा पानी के ऊपर ना आ जाए। तो हम इसे फेंटते हैं। और वैसे भी जब आप इसे फेंटिएगा ना तो इसका कलर थोड़ा थोड़ा वाइट जैसा होता चला जाएगा। तो वो भी एक साइन है कि आपका बेसन अच्छी तरह से फेंटा हुआ है। देखिए, है ना। तो हम इसे एक पानी में डिप करते हैं। देखिए ये ऊपर आ गया, तो हमारी बेसन अच्छी तरह से फेंट चुका है और इसका कलर भी वाइट हो गया। तो दोनों हम साइन देख लिए। अब हम इसमें मसाले ऐड कर लेंगे। तो मसाले में हम यहाँ ऐड करेंगे नमक, लहसुन, Haldi pwd, lal mirch pwd, jeera pwd, धनिया पाउडर। और ये सारे इंग्रेडिएंट्स का नाम मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में ऐड कर दिया है, आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। तो फिर हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे हम मिक्स करने के लिए इसमें 1-2 चम्मच पानी भी ऐड करेंगे और इसे पतला घोल तैयार कर लेंगे। इसकी कंसिस्टेंसी हमें इस तरह की रखनी है, ना ज़्यादा गाढ़ा और ना ही ज़्यादा पतला। तो हम इसे साइड में रख लेते हैं। और फिर हम यहाँ पर पालक लिए हैं, इसे हम अच्छी तरह से धो लिए हैं 2-3 पानी से और फिर हम इसकी जड़ों को काट लिए हैं। तो हम इसे ऐड कर देंगे बेसन वाले घोल में। तो हम इसे बेसन वाले घोल में डिप कर कर गर्म तेल में फ्राई करेंगे और इसे ऐड कर देंगे हम गर्म तेल में। और इसे फ्राई हमें करना है हाई फ्लेम पर। 1-2 मिनट फ्राई करने के बाद हम इसे पलट लेंगे और पीछे वाला भी साइड को हम फ्राई कर लेंगे।
जब ये गोल्डन ब्राउन जैसा हो जाए तब हम इसे निकाल लेंगे और इसे हम निकाल लेंगे एक टिश्यू पेपर पर ताकि एक्स्ट्रा ऑयल बाहर हो जाए। तो हम इसी तरह से और भी पकौड़े छान लेते हैं। जब तक पकौड़े फ्राई होते हैं तब तक हम सोन्हा चाय की तैयारी भी कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पर एक दिया लिया है और इसे हम गर्म करेंगे। इसे हमें गर्म नहीं, हमें इसे पकाना है। जब तक ये पकता है तब तक हम चाय भी बना लेते हैं। तो हमने यहाँ पर 1 कप चाय बनाना है, तो मैंने यहाँ पर 1 कप दूध और आधा कप पानी लिया है। साथ में स्वाद के लिए इलायची और एक तेज पत्ता ऐड की हूँ और इसे खौलने तक पकाना है। जब ये खौल जाए तब हम इसमें ऐड कर देंगे चाय पत्ती और टेस्ट के हिसाब से चीनी। तो 1 कप चाय के लिए 1 कप चीनी परफेक्ट है। जब ये पूरी तरह से खौल जाए तब हम इसमें ऐड कर देंगे गर्म किए हुए दिया को और इसे जैसे ही ऐड करेंगे हम इसे ढक देंगे और इसे 1-2 मिनट के लिए और कुक करेंगे। जब ये कुक हो जाए या पूरी तरह से उबलने लगे तब हम गैस को बंद कर लेंगे। तो ये उबल चुका है, अब हम गैस को बंद कर लेते हैं। फिर हम इसे छान लेंगे। तो मैंने इसे छान लिया है और एक कप में निकाल लेती हूँ। और यहाँ पकौड़े भी रेडी हो चुके हैं, तो इसे भी हम निकाल लेंगे 1-2 मिनट के बाद। इस पकौड़े की खासियत है कि आप इसे 8 से 10 दिन तक खा सकते हैं। तो जब भी आप घूमने जाएं तो आप इसे भी बनाकर रख सकते हैं। तो यहाँ पर ये भी फ्राई हो चुका है, अब हम इसे निकाल लेते हैं। तो चाय भी बन चुकी है और पकौड़े भी, तो हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो सर्व करने के लिए हम यहाँ पर एक प्लेट लिए हैं और रखेंगे इस पे हम सोंधा चाय, साथ में टमाटर की मीठी चटनी और साथ में फ्राई किए हुए पकौड़े। तो ये शाम के नाश्ते के लिए परफेक्ट है। तो शाम भी हो चुकी है, मैं जा रही हूँ इसे खाने के लिए। आप भी जाइए और अपने घर में रखे हुए सामान से बनाइए और एंजॉय कीजिए।
तो वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे एक लाइक तो बनता है और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी और आसान सी रेसिपी के साथ अपने इसी चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, take care and नमस्कार।